बच्चों क्वेश्चन देखिए। A mother and her two daughters got a room constructed for rupees sixty two thousand. मुझे लगता है ये सिक्सटी टू थाउजेंड नहीं है, ये है सिक्सटी थाउजेंड, ठीक है। तो ये एक करेक्शन है, सिक्सटी थाउजेंड, राइट। आगे लिखा है the elder daughter contributes three eighth of her mother's contribution while the younger daughter contributes half of her mother's share. How much do the three contribute individually? Uh, बच्चों समझ में आ रहा है कि जो कंट्रीब्यूशन है वो मदर के साथ रिलेट किया गया। जब मदर के साथ रिलेट किया गया है तो हमें जो लेट करना है वो मदर का कंट्रीब्यूशन करना पड़ेगा, ठीक है। तो सबसे पहले लेट कर लेते हैं। Let X be the mother contribution, okay. ये हमने मदर का जो कंट्रीब्यूशन है वो लेट कर दिया। इसके बाद, इसके बाद बच्चों कैलकुलेट करेंगे। Therefore elder daughter, elder daughter contribution कितना हो जाएगा? देखो दे रखा है three eight of her mother's contribution, यानी कि three eighth of X. Calculate करोगे तो कितना हो जाएगा? Three A three X three X upon eight, ये होगा, ठीक है। चलो अब आगे स्टेटमेंट काफी बड़ी हो रही है, काफी जगह इसमें जानी है। ओके, थोड़ा सा फॉन्ट साइज छोटा करना पड़ेगा। चलो थोड़ा सा फॉन्ट साइज छोटा कर लेते हैं। हम्म, ज्यादा छोटा हो गया, अब ठीक है। आगे देखिए, आगे है younger and younger, younger daughter, younger daughters contribution.
कितना हो जाएगा? हाफ ऑफ एक्स, यानी कि हाफ ऑफ एक्स। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब हुआ एक्स अपॉन टू। ठीक है, यहाँ तक समझ में आया? इसके बाद करनी है थोड़ी सी कैलकुलेशन, यानी कि एक इक्वेशन बनानी है और इक्वेशन को सॉल्व करना है। ठीक है, चलो इक्वेशन बनाते हैं। तो इक्वेशन बनाने के लिए हमें क्वेश्चन की कंडीशंस को फॉलो करना होता है। तो हम लिखेंगे यहाँ अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन। देखिए पहली कंडीशन है हमारी क्या, एक्स, ये मदर का कंट्रीब्यूशन, फिर थ्री एक्स बाई एट ये एल्डर डॉटर का कंट्रीब्यूशन, फिर एक्स बाई टू ये यंगर डॉटर का कंट्रीब्यूशन, और ये सारा कंट्रीब्यूशन मिला के सिक्सटी थाउजेंड। ठीक है, वैसे सिक्सटी टू लिखा हुआ था, मैंने उसे करेक्ट कर दिया था, है सिक्सटी टू की जगह ये सिक्सटी थाउजेंड। ठीक है, क्लियर। तो ये हो जाएगा एलसीएम लेने में, लो एलसीएम, कितना एलसीएम आएगा? एट और टू का एलसीएम लोगे तो ऑब्वियस बात है एट ही आ जाएगा। यहाँ आ जाएगा एट एक्स, यहाँ आ जाएगा थ्री एक्स, यहाँ आ जाएगा फोर एक्स, और यहाँ तो वो अपना सिक्सटी थाउजेंड है ही। प्लस करोगे एट और थ्री इलेवन और फोर फिफ्टीन, यानी कि fifteen x equals to fifteen x upon eight equals to sixty thousand. और जब आप एक्स की वैल्यू निकालोगे तो एक्स की वैल्यू हो जाएगी sixty thousand multiply by eight और divided by fifteen. Fifteen one जा फिफ्टीन फोर जा सिक्सटी, है ना, और थ्री जीरोस यानी कि फोर थाउजेंड, एट फोर जा थर्टी टू और थ्री जीरोस यानी कि थर्टी टू थाउजेंड। तो हम कह सकते हैं कि जो मदर का कंट्रीब्यूशन है वो कितना है, थर्टी टू थाउजेंड। और जो एल्डर डॉटर है उसका कितना हो जाएगा, तो three into thirty two thousand divided by कितना था, एट, डिवाइडेड बाय एट कर देते हैं।
तो एट वन जा एट फोर जा थर्टी टू और थ्री जीरो यानी कि फोर थाउजेंड, फोर थ्री जा ट्वेल्व, थ्री जीरो यानी कि ट्वेल्व थाउजेंड। अब रही बात यंगर डॉटर, तो यंगर डॉटर के लिए तो थर्टी टू बाई टू ही करना है, तो कितना हुआ सिक्सटीन थाउजेंड। ये देखिए, ओके, यानी कि यंगर डॉटर ने ज़्यादा पैसा दिया सिक्सटीन थाउजेंड, एल्डर ने कम दिया twelve thousand. Sixteen plus twelve कितना हुआ twenty eight plus thirty two sixty thousand होगा पूरा। ओके, चलो आगे देखते हैं आगे क्या है। आगे है बच्चों, एक मिनट, इसमें हमें सिर्फ ये बताना है कि tell which property allows you to compute. ठीक है, हमें कुछ करना नहीं है इसमें, सिर्फ प्रॉपर्टी का नाम ही लिखना है कि tell which property allows you to compute. तो आप देख ही रहे हैं ये कौन सी प्रॉपर्टी है, कौन सी प्रॉपर्टी है ये, ये है एसोसिएटिव। तो डायरेक्ट एसोसिएटिव लिख दो, बस हो गया काम। एसोसिएटिव प्रॉपर्टी, ये देखिए। इसके बाद है name the property used in each of the following. तो ये कौन सी प्रॉपर्टी है, ये कम्यूटेटिव हो जाएगी, तो कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। चलो ये भी हो गया। इसके बाद ये डिस्ट्रीब्यूटिव ओवर एडिशन, ये हो जाएगी डिस्ट्रीब्यूटिव, डिस्ट्रीब्यूटिव ओवर एडिशन। और ये, ये तो एसोसिएटिव ही है, हाँ ये एसोसिएटिव है, तो ये हो जाएगी एसोसिएटिव, एसोसिएटिव प्रॉपर्टी। ठीक है, हो गए सारे ये। आगे बढ़े, चलो आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं आगे क्या है। अ, आगे है बच्चों ये देखो, इसी का दो पार्ट और है, नेम द प्रॉपर्टी वाले ना, इसी के दो पार्ट और है। चलो फिर पहले यही कर लेते हैं। तो ये वाला पार्ट तो ऑब्वियस सी बात है, क्या है ये, जीरो ऐड हो रहा है दोनों तरफ, तो एडिटिव आइडेंटिटी, एडिटिव आइडेंटिटी, ठीक है। और इसमें वन के साथ मल्टीप्लिकेशन हो रहा है दोनों तरफ, तो ये हो जाएगा multiplicative identity, multiplicative identity, identity, okay. ये देखिए, समझ आया? तो ये सिंपल क्वेश्चन था। इसके बाद आ, ये क्वेश्चन, ये लास्ट क्वेश्चन है इस शीट पे। चलो तो फिर यहाँ तक करके रखो आप पहले, और जल्दी मैं और नए क्वेश्चन अपलोड करूंगा। Okay, thank you.